नीव के पत्थर जनके बल्बुते के उपर पाच साल पहले राजस्तान में कॉंग्रेस की सरकार बने थी और 2023 में खड़के साथ दुबरा राजस्तान में कॉंग्रेस की सरकार बनाने के लिए हम तयार हैं हमारे नेता राहूल गांदी जी ने जिस प्रकार से भारत जोड़ो यात्रा में एक संदेश दिया उस संदेश को मानते हुए राहूल गांदी जी ने कहा कि नीडर बनो मैनत करो जनता के बीच में जाओ और मोदी सरकार को उखाड फैको और जिनकी समस्याओं से निजात आज इस प्रकार का वातावरन है आज मैं निवेतन करना चाहता हूँ राजस्तान के अंदर ये खड़के साहब और राहूल गांदी जी ये वो कॉंगरेस के बूत अध्देक्स से लेकर के हमारे मंडाल अध्यक्स हमारे तमाम ग्राम पंचायत अध्यक्स हमारे चुनेवे और हमारे प्रदेश के वो तमाम कॉंग्रेश के प्रमुक कारिये करता आज आपका यतियाशिक स्वागत करने के लिए आए हैं. आज हमारे लिए बहुत हर्स का विशे है कि आज के दिन हमारे राजस्तान प्रदेश कॉंग्रेश कमिटी का च्यार मंजिला नए भवन की नीव रखी गई आदने खड़के साब और राउल गांदी जी दोनों ने साथ आ करके राजस्तान के कारिय करताओं के बीच में इस नए भवन की नीव रखी है यह नए भवन की नीवी नहीं है यह राजस्तान में दुबारा 2023 में भारी बहुत के साथ में कॉंग्रेश की विजह का आईलान करने के लिए कोंग्रेश के कारिकरता हुआ है रावल जी आपने हमें एक ही बात सिखाई है कि निडर रहो डरो मत और बबर शेर बन करके इस मोधी सरकार का विरोध करो इसकी गलत नितियों का विरोध करो ये वो बबर शेर हैं जिन्नोंने कमर कसली है कि 2023 भी हमारा होगा और 2024 भी हमारा होगा इस मोधी सरकार को उखाड पैंकेगे चाए वो कितनी भी समयदानिक सहिस्ताओं का दूर्पियों कर ले चाए वो कुछ भी कर ले हमारे पास में मलीकार जुन खड़गे साब जैसा नेता जिनके अत्यक्स बनने के बाद में हमने चाए हिमाचल हो चाए करनाटक हो भारतिय जन्ता पार्टी को और मोधी जी के चैरे को धूल चटाने का काम किया है इनको परास करने का काम किया है आज ये सारे के सारे लोग आज संकल्प लेने के लिए आए हैं ये भवन भी बनेग और भवन के साथ साथ जू जू ये भवन उच्छा जाता जाएगा जू जू यहाँ पर कॉंग्रेस की जड़ें और ज्यादा मजबूत होंगी और हम सब मिल करके आपको विश्वास दिलाना चाहते हैं यह पूरा मंच और यह पूरा पंडाल और यहाँ जो आज नहीं लिडर्शिप में खड़के साब और राउल गांजी की लिडर्शिप में हम यहाँ से बच्चे-बच्चे के पास जाएंगे उड़े के पास जाएंगे हमारी सरकारी योज नहीं शांदार हमारी सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है दस तरीके की गारंटी दी हैं कोई एं कोंग्रेस की सरकार बनाने के लिए संकर्प ले करके आज आपके सामने जाएंगे यहां कोई ड़ने वाला नहीं है आपने सही कहा कि यह जो मेरे राजस्तान के जो नीडर बबर शेर हैं यह राजस्तान में नहीं बलकि हिंदुस्तान में 2024 में भी कोंग्रेस का जंड़ा बुल गाहा सिरवाद और आपका एक संदेश लेकर के गांव गांव उठानी डानी में जाएंगे कॉंग्रेस के जंडे को बुलंद करेंगे और 2023 में पुने कॉंग्रेस की सरकार बना के आएंगे ये ये साधारन कारिय करता नहीं है माननिये खड़के साथ ये वो लोग हैं जो बू कॉंग्रेस कमेटी की कार्यकारनी है हमारे जिला कॉंग्रेस कमेटी की कार्यकारनी है हमारे प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी की कार्यकारनी है और आज आज के दिन यहां जिला अदेक्स संग्ठन को आपके नेत्रितों में इतना मैत्व दिया गया है कि जिला अदेक्स कार बनाएंगे आप पधारे आपका पुने इन सब की और से और जो नहीं भी आए हैं उन सब की और से आपका बहुत-बहुत आबार धन्यवाद जै हिंग जै कॉंगरे